दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो आप लोग tamatar में या फिर जैसे नेनुआ, तरोई या खीरा, करेला आदि प्रकार की जो सब्जियां होती हैं, झालरदार सब्जियां होती हैं, तो उसमें खरपतवार हो जाते हैं, तो आप आप लोग उसको किस प्रकार से ख़त्म कर कर सकते हैं, कौन सी दवा का प्रयोग करके। तो मैं पहले से जो है दो तीन दवाइयों का नाम का वीडियो बना चुका हूं, तो लेकिन मैं ये फिर से वीडियो लेकर के आया हूं, तो ये नई दवा है, तो आप लोग इसका प्रयोग भी कर सकते हो। मैं इसका प्रयोग किया हूं और इसका प्रूफ भी आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में। तो इस वीडियो में आपको इस दवा को डालने का सही तरीका बताऊंगा, किस प्रकार से डालते हैं किसान भाइयों। तो आपको जो है ये सारे YouTube Channel पर तो आपको बहुत ही कम तरीका आपको देखने को मिलेगा जो मैं तरीका बताऊंगा। तो जो है ये कौन-कौन से ख़त्म कर सकता है, खर को ख़त्म कर सकता है, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा और दवा का डोज भी बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले किसान भाइयों, मैं हूं अमरजीत और आप देख रहे हो आपका अपना YouTube channel Ayodhya top agriculture. किसान भाइयों, अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके और आपको अच्छी से अच्छी जानकारी मिल सके। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, जा करके व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना ताकि आपको वीडियो में किसी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप वहां से हमसे चैट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए लेकर के चलते हैं, आपको सबसे पहले खरपतवार दिखाते हैं, फिर आपको दवा का नाम बताते हैं।
तो दोस्तों अब हम आपको लेकर के आ चुके हैं अपने tamatar के खेत में, जहां पर इस दवा का प्रयोग करूंगा। तो अभी मैं आगे जो है वीडियो में, इसी वीडियो में आपको दवा का नाम भी बताऊंगा और डोज भी बताऊंगा। तो ध्यान रहे किसान भाइयों, इस दवा को डालने के बाद आपको तीन दिन के बाद ही सिंचाई करना है। तो दवा डालते समय आपको इतना बातों का ध्यान रखना चाहिए कि आपके खेतों में यहाँ पर जो है हल्की सी नमी होनी चाहिए, जिससे कि आपके पौधे पर किसी प्रकार की दिक्कत ना आए। वरना अगर आप दवा डालने के बाद तीन दिन बाद जो है सिंचाई करते हो और हो सकता है आपका खेत पानी लेने के कगार पर हो, तो इस समय पर आप लोग इस दवा का प्रयोग मत कीजिएगा। तो जब आप लोग खेत में हल्की सी नमी हो तभी इस दवा का प्रयोग करना, नहीं तो आप ऐसे ही सिंचाई कर देना, फिर सिंचाई के बाद आप लोग दूसरे दिन ही दवा का प्रयोग कर सकते हो। तो इस समय पर आप लोग देख सकते हो ये बथुआ खर है, तो इस दवा को डालने से ये भी खर खत्म हो जाएगा। और ये जो है ये खर गेहूं में होता है अधिक करके, तो ये हमारे यहाँ बनरगुल्ला बोला जाता है। तो आपके यहाँ क्या बोला जाता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये जो एक और सबसे मजबूत खर होता है, बहुत ही पावरफुल, ये मोथा है, तो इस दवा को डालने से ये भी खर जो है ख़त्म हो जाएगा। तो आपको इस दवा में लास्ट में आपको इस दवा का प्रूफ भी दिखाऊंगा और दो तीन प्रकार की दवाइयाँ बताऊंगा और आगे अब बताता हूँ किस प्रकार से दवा को डालना लेकर के चलते हैं आपको दवा के पास। दोस्तों अब हम आपको लेकर के आ चुके हैं दवा के पास। तो इस दवा का नाम आप लोग देख सकते हो टाटा मैट्री के नाम से है और यह टाटा कंपनी की दवा है। और ये जो दवा है इसका नेट वजन जो है सौ ग्राम है। आप इसका प्रयोग सोलह लीटर पानी में सोलह ग्राम दवा का प्रयोग आप लोग कर सकते हो और अगर बीस ग्राम भी हो सकता है तो कर सकते हो। तो ज़्यादा खर खरपतवार को ज़्यादा तेज़ी से ख़त्म करना है तो बीस ग्राम दवा का प्रयोग आप लोग कर सकते हो। तो पाँच टंकी की ही दवा आप लोगों को इसके इससे बनाना है।
तो सबसे पहले आपको एक बाल्टी लेना है। बाल्टी में ध्यान रहे किसान भाइयों, आप थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा, क्योंकि ये जो पाउडर होता है बहुत ही ख़तरनाक होता है। और दवा घोलते समय आप लोग मास्क का प्रयोग ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही ख़तरनाक दवा है ये। आप जानवरों से जो है इसको दूर रखिएगा, अपने आप से भी इसको जो है तो उचित दूरी बना करके घोलिएगा। बहुत ही ख़तरनाक दवा है, तो बहुत ही तेज़ी से अंदर जाती है और नुकसानदेह दवा है। तो आपको इसमें थोड़ा सा पानी डाल के ही घोलना है। तो अभी आपको इसमें जो है पानी की मात्रा डालना है। तो मैं छः टंकी की दवा बना बना रहा हूँ, आप लोग जो है पाँच टंकी की दवा भी बना सकते हो या फिर छः टंकी की दवा भी आप लोग बना सकते हो। तो किसान भाई, अगर आप इस दवा का प्रयोग करते हो अपने खेतों में तो जो निरवाई लगती है आदमियों से, जो निरवाई की निरवाई की जाती है उससे काफ़ी ज़्यादा बचत होगी। तो उसमें जो है आपको ये सिर्फ और सिर्फ मार्केट में जो है दो सौ रुपये का ही मिल जाएगा। दो सौ रुपये के छः टंकी दवा आप इसका प्रयोग जो है दो बीघे के लमसम खेत में कर सकते हो। तो मैं जो है इसका प्रूफ भी आपको दिखाऊंगा कितना अच्छा रिजल्ट है वीडियो के लास्ट में। तो इसकी जगह पर आप सेंकार दवा को भी डाल सकते हो अगर आपके यहाँ ये दवा नहीं मिलती है तो उसकी उसको भी आप लोग डाल सकते हो। तो उस दवा का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जा कर के देख लीजिएगा। तो आपको लेकर के चलते हैं अब दवा छोड़ने वाली मशीन के पास, जहां पर हम दवा को डालेंगे। तो आपको लेकर के आ चुके हैं जब दवा छोड़ने वाली मशीन के पास। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको हर वीडियो में मैं बताता हूँ, पहले जो है आधी टंकी से ऊपर तक आपको पानी भर लेना है। मशीन में जो है आधी से ज़्यादा पानी आपको भर लेना है। पानी भर लेने के बाद जो है किसान भाइयों आपको दवा डाल दवा डाल देना है एक गिलास। तो ऐसा करने से दवा जो है बहुत ही अच्छी तरीके से आपकी बाल्टियों में मिल जाती है। तो एक गिलास दवा ले लेना है। दवा को आप चाहे गिलास या फिर जग में जिस जिस जो कोई सामान आपके पास पर्याप्त हो तो उसमें आप लोग उसी के हिसाब से आप दवा को माप सकते हैं। तो ऐसा कर लेने से जो है पूरा फुल आपको टंकी भर लेना है। टंकी को भर लेने के बाद अभी आपको वीडियो को थोड़ी सी आगे लेकर के चलते हैं और बताते हैं कि आप लोग उसी मशीन के सहारे से, उसी मशीन की डंडी के सहारे से जो है इसमें आप मिला सकते हो दवा को। अगर आप दवा को नहीं मिलाते तो अच्छे से दवा नहीं मिल पाती है। इसका प्रूफ मैं आप, आप लोगों को मैं जो है कई बार बता चुका हूँ, हर वीडियो में आपको बताता हूँ। तो हर वीडियो में इसलिए बताता हूँ किसान भाई, क्योंकि जो है कुछ किसान भाई नए होते हैं तो उनको जो है जानना ज़रूरी होता है, और कुछ जो पहले से किसानी करते हैं तो वो तो आप लोग जानते ही होंगे, वो अच्छी तरीके से सब कुछ जानते हैं, लेकिन जो नए होते हैं उनके लिए वीडियो में बताना ज़रूरी होता है। तो अब आ चुके हैं जहाँ पर आपको दवा को डालने का सही तरीका बताने बताएंगे हम। तो यहाँ पर आपको ध्यान रहे किसान भाई, हर एक दवा को तो आप आगे से डालते हो जाते हो, लेकिन इस दवा को जो है पीछे से डाल डालना पड़ता है, क्योंकि अगर आप उसी जगह पर जहाँ पर आपको दवा डालते हो वहीं पर आप फिर से उस पर चढ़ के जाओगे तो कुछ परसेंट जो है वहाँ पर दवा काम नहीं करेगी। तो अगर आप ऐसा करके दवा को डालते हैं तो आपके खेतों में कहीं पर भी खर नज़र नहीं आएगा। तो अभी आपको दिखाते हैं इसका प्रूफ। ऐसा जब जब मैं ऐसा डाला था अपने tamatar के खेत में तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिला था। तो आपको अगर ग्लाइसर दवा का प्रयोग करना है या फिर खरपतवार खरपतवार दवा का प्रयोग करना है तो हो सके तो आप पीछे की साइड से चल करके ही डालना। ऐसा करने से बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो आपको दिखाते हैं रिजल्ट किस प्रकार से आया है दस दिन बाद। तो आपको अगर सिंचाई करना है इस दवा को डालने के बाद तो सिंचाई आप तीन दिन बाद करना है। तो दस दस से बारह दिन के बाद आपको इस तरह का रिजल्ट देखने को मिलेगा, धूप खिलना हो जाए तो। तो किसान भाई वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो।